So hello and welcome here. मेरा नाम अभिनव है और मैं ias corridor पे UPSC की प्रिपरेशन के लिए एक टीचर हूँ। आप चाहें तो ias corridor का ऐप एप्पल से या एंड्रॉयड से डाउनलोड करें, इंस्टॉल करें और हमारे बहुत ही अफोर्डेबल और क्वालिटी कोर्सेज को ज्वाइन करके आप UPSC की प्रिपरेशन कर सकते हैं आराम से। इसके अलावा आप डिस्क्रिप्शन को चेक करें और हमारे Telegram Channel IAS corridor या Instagram के साथ एक कनेक्शन बनाएं, हमारे साथ जुड़ें। इन चीज़ों के अलावा, कोर्सेज के अलावा मेरी ये कोशिश रहती है कि मैं आपको एक स्टोरी के फॉर्मेट में जीएस की नॉलेज दूं, करंट अफेयर्स बताऊं, एनहांसमेंट करूं चीज़ों का, ताकि आप एक कनेक्शन बना के चीज़ों का, जोड़ के चीज़ों को, लंबे टाइम तक चीज़ों को रिटेन करो। और ये सारी चीज़ें डायरेक्टली आपके एग्जामिनेशन में यूजफुल होनी चाहिए, डायरेक्टली क्वेश्चन आने चाहिए। तो इस तरह के टॉपिक हम डिस्कस करते हैं और इतिहास के पन्नों को भी इस दौरान हम कई बार पलटते हैं। इसी तरह आज हम फिर से इतिहास के पन्नों को पलटेंगे। एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट पन्ना पलटेगा आज साउथ से, Travancore से, Kerala से। और इस पन्ने को जब आप पलटेंगे तो आपको पता चलेगा कि India की जो एंटी caste discrimination जो स्ट्रगल है, जो कहानी है, उसमें कितना कुछ है और उसकी शुरुआत कहाँ से हुई थी। इस इक्विटी और जस्टिस के स्ट्रगल की कहानी की शुरुआत कहाँ से हुई थी, ये आज आप इस video से समझेंगे। और मैं बात कर रहा हूँ vaikom satyagraha के बारे में, जो कि Travancore में हुआ था, जो कि अब Kerala में है। और यहीं से शुरुआत हुई थी temple entry movement की, जिसमें Gandhi ji ने भी पार्टिसिपेट किया था। तो आपके मॉडर्न हिस्ट्री का बड़ा ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये। आपको इसके फैक्ट भी जानने हैं, स्टोरी भी समझनी है। पहले भी क्वेश्चन आए थे, फिर से क्वेश्चन आ सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं vaikom satyagraha की और चीज़ों को समझते हैं। इस कहानी की शुरुआत होती है आज के Kerala या नाइनटीन ट्वेंटीज़ के Travancore स्टेट से। Travancore स्टेट एक प्रिंसली स्टेट था। इस प्रिंसली स्टेट में Vaikom नाम की एक जगह थी, एक टेम्पल टाउन था और वहाँ पे शिव जी को डेडिकेटेड एक टेम्पल है, Vaikom टेम्पल। इस टेम्पल की एक खासियत थी या कहें कि बुराई थी कि टेम्पल की तो बात छोड़ें आप दरवाजे की, टेम्पल के अराउंड जो चार रास्ते थे, जो सड़कें थी, नॉर्थ में, साउथ में, ईस्ट में और वेस्ट में, इन चारों रास्तों पे और टेम्पल में अवर्णों का आना प्रोहिबिटेड था। अब अवर्ण कौन हुए? पहले के वैदिक काल में तो प्रॉब्लम नहीं थी, लेकिन बाद का जो लेटर वैदिक पीरियड आता है तो चार जो हैं वर्ण क्रिएट होते हैं, ब्राह्मण, क्षत्रिय, शूद्र और वैश्य। और जो इस चार वर्णों के सिस्टम के बाहर के लोग माने गए उनको अवर्ण बोला गया, जिनका कि कोई वर्ण ही नहीं बोला गया। तो अवर्णों का आना मना था इस चारों रस्तों में और टेम्पल में भी। बाकी पूजा पाठ चलता रहता था। तो जब इतनी प्रॉब्लम थी, किसी का मना है, और ख़ास करके Kerala के जो अवर्ण भी थे, जैसे कि इजावा कम्युनिटी, वो काफ़ी पढ़ लिख के आगे बढ़ चुके थे, क्योंकि Travancore स्टेट का ही जो पिछले राजा थे लगभग 20 साल पहले, उन्होंने यूनिवर्सल फ्री एजुकेशन कर दिया था प्राइमरी लेवल पे, और सारे लोगों को regardless of caste and anything, सारे लोगों को फ्री में एजुकेशन देते थे। तो एझावा कम्युनिटी को टेम्पल में एंट्री तो मना थी, लेकिन वो काफ़ी प्रोग्रेसिव हो चुके थे, पैसे भी थे उनके पास। तो कई बार एझावा कम्युनिटी के लोगों को ऐसा करना पड़ता था कि कार से गए, और कार से उतर के उस रास्ते को क्रॉस किया जहां पे उनको चलना मना है, फिर से कार में चढ़े, ऐसी भी वहां पे नौबत आती थी। तो एक ना एक दिन तो ये बॉयल होना ही था, एक ना एक दिन तो ये प्रोटेस्ट होना ही था। इस प्रोटेस्ट की शुरुआत कहें तो इनडायरेक्टली सबसे पहले आप नाम याद रखेंगे एग्जामिनेशन के लिए, साउथ के T. K. Madhavan ने 1917 में अपने ही न्यूज़पेपर जिसका नाम था देश अभिमानी, वहाँ पे एक आर्टिकल लिखा और वहाँ पे एक एडिटोरियल लिखा और इस इशू को हाईलाइट किया उन्होंने। लेकिन ये तरीका इनडायरेक्ट था, कहीं ना कहीं न्यूज़पेपर में बस आर्टिकल लिख दिया, उससे राजा को क्या फ़र्क पड़ेगा, रानी को क्या फ़र्क पड़ेगा, जनता को क्या फ़र्क पड़ेगा। लेकिन होता क्या है, ये जो उन्होंने 1917 में आर्टिकल लिखा उसे तो, उससे तो कुछ खास नहीं हुआ। लेकिन 1920s में वो देखते हैं कि नॉर्थ India में या पूरे India में एक मूवमेंट हो रही है और महात्मा गांधी वो मूवमेंट कर रहे हैं, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट। उसमें कोई वायलेंस नहीं होता या कम से कम वायलेंस करने की कोशिश नहीं की जाती, लेकिन वो कम से कम डायरेक्ट मूवमेंट तो है, डायरेक्ट प्रोटेस्ट तो है। इस चीज़ को सीखते हैं T. K. Madhavan और कहते हैं कि ये जो मैंने तीन साल पहले न्यूज़पेपर में लिखा था वो बड़ा इनडायरेक्ट था, अब मैं जहाँ जहाँ पे साइन बोर्ड लगा हुआ है कि यहाँ पे अवर्णों का आना मना है, मैं वहाँ वहाँ जाऊँगा। उन्होंने कोशिश की लेकिन ऑब्वियसली उनको वहाँ से लौटा दिया गया। फिर इस 1920 के एक साल बाद 1921 में क्या होता है कि किस्मत से T. K. Madhavan की मुलाकात डायरेक्टली Gandhi ji से हो जाती है। वो Gandhi ji से रिक्वेस्ट करते हैं कि आप यहाँ पे कोशिश करो कि अवर्णों के साथ भेदभाव ना हो, इक्विटी हो, जस्टिस मिले हमें और हमें इस तरह का डिस्क्रिमिनेशन देखने को ना मिले, और आप तो सबके हित की बात करते हो तो आप हमारा सपोर्ट करो। Gandhi ji ने बोला कि बिल्कुल मैं सपोर्ट करूंगा और कल को कोई मूवमेंट करोगे, प्रोटेस्ट करोगे तो मैं सत्याग्रह का जो मैसेज है वहां भी लेकर आऊंगा और आपकी हेल्प करूंगा। और इसी बदौलत 1921 के दो साल बाद, इस मुलाकात के दो साल बाद जब कांग्रेस का एनुअल सेशन होता है काकीनाडा में, तो वहां जो Kerala की प्रदेश कांग्रेस कमेटी है, कांग्रेस की मल्टीपल स्टेट में हर जगह पे एक प्रदेश कांग्रेस कमेटी थी, तो जो Kerala की प्रदेश कांग्रेस कमेटी है वो एक रिजोल्यूशन लेकर आती है untouchability के खिलाफ कि हम untouchability का विरोध करेंगे और इसके लिए हमें कहीं ना कहीं temple entry movement करना पड़ेगा, शुरुआत करनी पड़ेगी India में। और हम शुरुआत कहाँ से करेंगे? Travancore स्टेट का जो Vaikom टेम्पल है वहीं से हम एक non-violent सत्याग्रह की शुरुआत करेंगे। ये मैसेज 1923 में चला जाता है कांग्रेस के सेशन में Kerala प्रदेश कांग्रेस कमेटी की तरफ से। अब धीरे धीरे बढ़ना था मैटर, पहले वाले रोड्स खुलने थे, अब ये तैयारी चल रही थी, लोगों को टेम्पल में जाना था, लेकिन लोगों ने सोचा कि अगर डायरेक्टली हम सीधे सीधे टेम्पल में एंट्री की बात करेंगे तो शायद हमारा सत्याग्रह अनसक्सेसफुल हो जाएगा। तो लोग कहते हैं कि पहले सड़कें खुलवाते हैं फिर टेम्पल में जाएंगे। और 30 मार्च, थर्टीएथ मार्च 2024, थोड़े दिनों पहले गुजरा, इसके एग्जैक्टली 100 साल पहले थर्टीएथ मार्च 1924 में इस मूवमेंट की शुरुआत होती है। और इसमें क्या होता है, तीन लोग, एक नायर कम्युनिटी के इंसान, एक एझावा कम्युनिटी के इंसान और एक पुलायु कम्युनिटी के इंसान खद्दर के कपड़े पहन के, गार्लैंड वगैरह अच्छे से माला वगैरह पहन के उस रास्ते पे जाने की कोशिश करते हैं। साथ में हजारों लोगों की भीड़ भी होती है, कोशिश करते हैं, बट जो Travancore स्टेट की पुलिस है इन तीनों लोगों को अरेस्ट कर लेती है, बट वो रुकते नहीं। 30 मार्च से लेके 10 अप्रैल तक ये कंटिन्यूस प्रोसेस चलता है। वो डेली जाते हैं साइन बोर्ड के पास, डेली उनको अरेस्ट किया जाता है। अब Travancore का जो स्टेट है वो भी थक जाता है, वो सोचता है कि कितना अरेस्ट करूं। तो अप्रैल 10 को यही आपके 1924 में पुलिस वहां पे उनकी स्टेट की बैरिकेड लगा देती है कि गिरफ्तार नहीं करेंगे, अब हम रोक देंगे बस। अब क्या होता है कि Gandhi ji का मैसेज था सत्याग्रह करते रहना है non-violent तरीके से। इस अप्रैल से लेकर सितंबर तक लोग वहां पे फास्ट करने लगते हैं, प्रेयर करने लगते हैं, देशभक्ति के गाने गाने लगते हैं और इसमें लीडरशिप लेते हैं पेरियार। आप जानते हैं पेरियार को, द्रविड़ पूरा मूवमेंट उन्हीं के नाम पे है, तो पेरियार आते हैं। सी राजगो पेरियार को तो कई बार गिरफ्तार भी किया जाता है। सी राजगोपालाचारी आते हैं, वो सपोर्ट करते हैं, ये फेमस पर्सनालिटी भी आप जानते हैं। ये सारी चीज़ें जो हैं 1924 में चल रही हैं। अगस्त 1924 में एक चीज़ हो जाती है इसी बीच में कि जो महाराजा थे उनकी डेथ हो जाती है और उनकी रीजेंट क्वीन जिनका नाम था सेतु लक्ष्मीबाई, वो वहाँ पे रूल करने लगती हैं। सेतु लक्ष्मीबाई एक चीज़ करती हैं कि जितने लोग आज तक गिरफ्तार हुए थे सारे लोगों को प्रिजनर को रिलीज कर देती हैं। और 1925 के मार्च में Gandhi ji जो है वहाँ पे कॉम्प्रोमाइज़ करने आते हैं। तो लोग पूछते हैं मॉडर्न हिस्ट्री में कई बार, मतलब यूपीएससी पूछता है, स्टेट पीएससी पूछता है कि Gandhi ji कौन से मूवमेंट में गए थे, तो गए थे वो वो जाते हैं Travancore की रानी से बात करते हैं Gandhi ji, और एक कॉम्प्रोमाइज़ होता है कि नॉर्थ का जो रोड है वो खोल देंगे, साउथ का जो रोड है वो खोल देंगे, वेस्ट का जो रोड है वो खोल देंगे, तीन खोल देंगे, चौथा बस ईस्ट पे पहले वाला सिस्टम मेंटेन रहेगा, अवर्णों का मना रहेगा। और इस चीज़ को नवंबर 1925 में इंप्लीमेंट कर दिया जाता है। लेकिन ये जो खास करके पेरियार हैं इस बात से काफ़ी नाराज रहते हैं, वो कहते हैं कि हमें न्याय क्या ही मिला, आधा अधूरा मिला। धीरे धीरे लेकिन 1936 में Travancore के राजा कहीं ना कहीं वहाँ का सिस्टम प्रोग्रेसिव ही था, तो Travancore के नए राजा 1936 में रहते हैं, वो एक वहाँ पे प्रोक्लेमेशन साइन करते हैं जिसका नाम है temple entry proclamation by Travancore state. और वहीं से शुरुआत हो जाती है कंप्लीटली मंदिर के अंदर जाना, किसी रस्तों पे जाना, अवर्ण सवर्ण सबको अलाउ हो जाता है। और वहाँ से ये धीरे धीरे temple entry movement पूरे India में फैलती है, आपको पता होगा। और आप समझिए कि कहीं ना कहीं equity, equality, justice, non discrimination, anti caste, anti untouchability, ये सारे मैसेजेस के पीछे ये पूरा का पूरा temple entry movement या vaikom satyagraha काफ़ी इंपॉर्टेंट था। इसके लीडरशिप के लेने की बात करें तो पहले आपने T. K. Madhavan को सुना, उसके अलावा आप जानिए K. Kelappan को, ये वर्ड जो है, नाम जो है K. Kelappan upsc का पीवाईक्यू है, बता दूं आपको। Then के पी केशव मेनन, उन्होंने भी लीडरशिप ली थी। बस इस छोटे से video के थ्रू मैं आपको ये बताना चाहता था क्योंकि लगभग हंड्रेड ईयर्स पूरे हुए इस फेनोमेनन को, तो आपके लिए इंपॉर्टेंट है और ऐसे भी मॉडर्न हिस्ट्री का पार्ट था। So thank you so much, keep listening. और अगर आपको video पसंद आया तो आप प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, क्योंकि एक नॉर्मल video है, आप किसी को भी भेज सकते हैं, कोई कॉम्पिटिशन क्रिएट नहीं होगा इससे। साथ ही साथ आप कमेंट करके बताएं कि क्या मैं इस सीरीज़ को कंटिन्यू करूं यहाँ से। Thank you so much.